फाइनली Z font के अंदर नया अपडेट आया था, कल ही रात को आया था। एंड इस नए अपडेट के बाद अभी आप किसी भी वीवो एंड iQOO के फ़ोन्स के ऊपर Z font के थ्रू जो है आराम से कोई भी जो है थर्ड पार्टी फ़ोन्स के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। एंड प्रोसेस इस बार का थोड़ा लंबा है, बट मैं बोलूँगा अगर आप इसको समझ जाओ तो बहुत इजी प्रोसेस है। तो मैं बस बोलूँगा वीडियो को थोड़ा धैर्य रख के देखना। मैंने यहाँ पर टाइम स्टेप भी दे दिया है ताकि आपको वीडियो देखने में थोड़ा यहाँ पर ईजी हो जाए। एंड एक एक स्टेप को यहाँ पर फॉलो करना है। कोई भी परेशानी हो तो मेरे को एक बार Instagram पे डीएम कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस है, अगर आपके पास Z font application अगर आपने अनइंस्टॉल कर दी तो प्ले स्टोर में जाके Z font application को इंस्टॉल वगैरह कर लेना। करने के बाद Z font application को जैसे आप यहाँ पर जो है फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे अपने फ़ोन के ऊपर, ओपन करने के बाद Z font application आपसे जो जो परमिशन मांगेगा तो भाई उसको सारा परमिशन यहाँ पर दे देना, क्योंकि भाई परमिशन नहीं दोगे तो सही से काम नहीं करेगा। तो सिंपली Z font application को परमिशन वगैरह देने के बाद आपको जो है यहाँ पर जो है फ़ॉन्ट्स का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। And Z font application V one iQOO के बंदे को बताने की ज़रूरत नहीं, उनको पता है कहाँ पे कौन सा ऑप्शन। तो यहाँ पर जिसमें सिंपली भाई यहाँ पर फ़ॉन्ट्स वाले सेक्शन के अंदर आ चुका हूँ, तो यहाँ पर ढेर सारे फ़ॉन्ट्स है, आपको जो पसंद आते हैं आप यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। एंड एक चीज़ दिखाए तो सिंपली देख लो, मेरे फ़ोन के ऊपर अभी नॉर्मल एक ब्लैक सा फ़ोन का जो डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट है वही अप्लाई है, ठीक है, वही अप्लाई है, नहीं तो बाद में आप बोलेंगे वीडियो फेक है, तो इसलिए मैं दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। अभी सिंपली मैं क्या करता हूँ, वीडियो के लिए एक कलरफुल फ़ॉन्ट यहाँ से मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये वाला फ़ॉन्ट है, इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड जैसे इसका कंप्लीट हो जाता है तो मेरे सामने एक जो है अप्लाई का बटन देखने को मिलता है। तो मैं अप्लाई वाले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे के सामने दो मेथड यहाँ पर पॉपअप होते हैं, मेथड वन एंड मेथड टू। तो मैं सिंपली मेथड टू को चूज़ करूँगा। यहाँ पर मेथड टू को जैसे ही चूज़ करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टेप्स इन्होंने बताया है, तो सारे स्टेप्स को हमको फॉलो करना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला था थोड़ा लंबा प्रोसेस है बट बहुत सिंपल है। सिंपल से स्टेप से आप बस वीडियो को देखते रहना। सबसे पहला ऑप्शन है डाउनलोड एंड इंस्टॉल का, तो मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक करता हूँ एक फोर्टीन से फिफ्टीन एम बी का फाइल जो है मेरे फ़ोन के ऊपर डाउनलोड होगा, ठीक है। डाउनलोड जैसे ही हो जाता है तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टॉल जेड File Manager, तो इसके ऊपर क्लिक करना, प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। एंड प्ले स्टोर के अंदर भी एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने को बोलेगा, तो इसको भी यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। Z font का एक ऑफिशियल File Manager है, ठीक है। तो जैसे ही एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाता है, मतलब जो Z font का ऑफिशियल File Manager है वो डाउनलोड हो जाता है, होने के बाद ओपन बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड इस एप्लीकेशन को जो जो परमिशन आप देना चाहते हो, मतलब जो जो परमिशन एप्लीकेशन मांगेगा उसको आप यहाँ पर दे देना, ठीक है। इतना सब कुछ करने के बाद आप सिंपली जो है फिर से Z font application के अंदर चले आना एंड फिर फिर से ना यहाँ पर डाउनलोड एंड इंस्टॉल वाले बटन के ऊपर क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप सिंपली सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना एंड then फिर से इसी एप्लीकेशन को जो है अलाउ सोर्सेज का परमिशन दे देना। इसका जैसे ही आप परमिशन एनेबल करते हो तो तुरंत यहाँ पर आपके सामने एक विंडो पॉपअप होता है जहाँ पर लिखा होता है कि भाई इंस्टॉल this file manager. तो आप सिंपली इंस्टॉल वाले बटन के ऊपर क्लिक करना। इंस्टॉल वाले बटन के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक नया File Manager अपने फ़ोन, आपके फ़ोन के ऊपर इंस्टॉल हो जाएगा। एंड यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डन एंड ओपन का। तो मैं तो बोलूँगा डायरेक्ट ऐसे इसको ओपन कर लो।
ओपन करने के बाद ये ये एप्लीकेशन भी आपसे कुछ परमिशन मांगेगा तो उसको सारा परमिशन यहाँ पर दे दो। परमिशन देने के बाद ऊपर टॉप में भाई आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करो। देन यहाँ पर डायरेक्ट सेटिंग में जाओ। देन यहाँ पर आपको एक display hidden directory and files का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस ऑप्शन को ऐसे जो है ऑन कर दो। ऑप्शन ऑफ रहेगा तो इसको आपको ऑन करना है। इतना सब कुछ करने के बाद जो है जस्ट यहाँ पर आप क्या करना है, z font एप्लीकेशन को यहाँ पर जो है ओपन करना। अभी यहाँ पर जो स्टेप्स है इनको अभी आपको फॉलो करना है। सबसे पहला जो स्टेप है आपको क्या बताया इन्होंने, यहाँ पर थीम एप्लीकेशन ओपन करो। थीम एप्लीकेशन ओपन करने के बाद फॉन्ट्स वाले सेक्शन के अंदर जाओ एंड कोई भी एक फ्री फॉन्ट के फाइल को आप यहाँ पर डाउनलोड कर लो। तो मैं सिंपली सर्च वाले बटन के अंदर लिखता हूँ फ्री, तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो है फ्री फॉन्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप ऐसे फ्री लिख के सर्च करेंगे तो अभी वीडियो के लिए भाई मैं कोई भी एक रैंडम सा फॉन्ट डाउनलोड कर लेता हूँ। चलो यहाँ पर एक फ्री फॉन्ट है जिसका नाम है लेट्स डू इट. एग्जाम कोई भी एक रैंडम फॉन्ट डाउनलोड करना है तो इसको ही डाउनलोड कर लेते हैं। तो सिंपली डाउनलोड वाले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ एंड ये जो फॉन्ट है मेरे फ़ोन के ऊपर डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, रैम मैनेजमेंट के अंदर आऊँगा एंड थीम एप्लीकेशन को हटा दूंगा, क्लियर कर दूंगा थीम मैनेजमेंट थीम एप्लीकेशन को। थीम एप्लीकेशन क्लियर करने के बाद फिर से z font एप्लीकेशन को ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो थीम डायरेक्टरी करके ऑप्शन रहेगा इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे ही क्लिक करता हूँ तुरंत मेरा File Manager ओपन हो जाता है। यहाँ पर जिस ऑप्शन एंड ये जहाँ पर जाके ओपन होता है वहाँ पर मेरे को ये जो अभी मैंने रिसेंट फॉन्ट डाउनलोड किया उसका फाइल मेरे को दिख जाता है जिसका नाम है लेट्स do it. तो ये मैं क्या करूँगा, इस फाइल को चूज़ करूँगा, मोड वाले बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, देन रीनेम वाले बटन के ऊपर क्लिक करूंगा एंड ये जो लेट्स डू इट फाइल का जो नाम है इसको मैं टोटली यहाँ से कॉपी कर लूँगा। सिंपली ऐसे आपको कॉपी करना है, ठीक है। आई होप आपने अच्छे से देख लिया होगा। कॉपी करने के बाद मैं क्या करूँगा, इस फॉन्ट के फाइल को यहाँ से सिंपली डिलीट कर दूंगा। डिलीट करने के बाद यहाँ पर एक न्यू का बटन आएगा, न्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है एंड अभी रिसेंटली जो let's do it dot I T Z file को मैंने कॉपी किया था उस फाइल को न्यू फोल्डर वाले जगह पे आके बस ऐसे पेस्ट कर देना है एंड ओके करना है। तो इसका मतलब आपको जो है आपने अभी जो रिसेंट फॉन्ट डाउनलोड किया उसका ही जो है एक खाली फोल्डर आपको क्रिएट करना है, उसको डिलीट कर दो एंड उसका एक खाली फोल्डर क्रिएट करो। तो इतना सब कुछ करने के बाद आपको फिर से z font के अंदर आना है एंड फिर से आपको जो है थीम वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जो फिफ्थ नंबर ऑप्शन है उसके राइट सेक्शन में जो थीम का लोगो है इसके ऊपर जस्ट आपको क्लिक करना है, आई मीन बटन के ऊपर आपको जस्ट क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका थीम एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली फॉन्ट्स वाले सेक्शन के अंदर फिर से आना है एंड जो फॉन्ट अभी आपने रिसेंटली डाउनलोड किया था, जैसे कि मैंने यहाँ पर लेट्स डू इट फॉन्ट को डाउनलोड किया था फ्री में, तो मैं क्या करूँगा फिर से उसी फॉन्ट को जो है मेरे मैं फिर से डाउनलोड करूँगा, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो मैंने सर्च कर लिया एंड यहाँ पर फिर से मेरे को डाउनलोड का बटन दिख रहा है, तो मैं डाउनलोड वाले बटन के ऊपर क्लिक करूँगा एंड उस फ़ोन को मैं फिर से मेरे फ़ोन के ऊपर डाउनलोड कर लूँगा। एंड पिछली बार हमने क्या किया था, थीम एप्लीकेशन को रैम मैनेजमेंट से हटा दिया था, बट इस बार वो चीज़ करने की ज़रूरत नहीं, इस बार थीम एप्लीकेशन को रैम मैनेजमेंट के अंदर आपको रख देना है, ठीक है, इसको हटाना नहीं है।
तो अभी क्या करूँगा, मैं फिर से Z font एप्लीकेशन ओपन करूँगा। उस फ़ोन को डाउनलोड करने के बाद, ओपन करने के बाद यहाँ पर जो इंजेक्ट का बटन रहेगा मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। इंजेक्ट बटन के ऊपर जैसे ही क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे को जो है दो इंजेक्ट के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला इंजेक्ट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ गेट स्टार्ट का ऑप्शन आता है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। एंड then यहाँ पर मेरे को एक यूज़ दिस फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। देन यहाँ पर एक अलाउ का बटन आएगा, मैं इसके ऊपर भी क्लिक कर दूंगा। तो इसको पहला परमिशन हमने दे दिया है इंजेक्ट का। अभी इसको यहाँ पर दूसरा इंजेक्ट वाला परमिशन देना है, तो इसके लिए फिर से मैं क्या करूँगा, ये जो इंजेक्ट का ऑप्शन है इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। फिर से गेट स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। एंड अभी देखो मेरे को यहाँ पर दिख रहा है कि यूज़ दिस फोल्डर का ऑप्शन मेरे को तुरंत दिख जा रहा है, ठीक है। अभी कुछ कुछ बंदों के फ़ोन में जो है ऐसे यूज़ दिस फोल्डर का ऑप्शन दिखेगा नहीं, ठीक है। तो उस केस में आपको क्या करना है, अगर आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू फोल्डर का ऑप्शन दिख रहा है ना, तो आप सिंपली क्या करना, क्रिएट न्यू फोल्डर वाला बटन के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पर एक डॉट डी डब्ल्यू डी करके एक फोल्डर क्रिएट कर लेना। आप जैसे ही क्रिएट करेंगे तो आपको भी ऐसा यूज़ दिस फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जिन जिन फ़ोन के ऊपर ऐसे यूज़ दिस फोल्डर का ऑप्शन नहीं आएगा वो बंदे क्रिएट कर लेना फोल्डर को। तो मेरे फ़ोन के ऊपर तो आ रहा है, तो मैं सिंपली यूज़ दिस फोल्डर के ऊपर क्लिक करूँगा, देन अलाउ वाले बटन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ फिर से Z font एप्लीकेशन तुरंत ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद ना फिर से जो दूसरा जो इंजेक्ट का बटन होगा, फिर से इस दूसरे इंजेक्ट बटन के ऊपर एक सिंपल सा टैप करना। जैसे ही टैप करेंगे तो कैन नॉट लोकेटेड करके एक ऑप्शन जैसे ही आ जाता है, पॉपअप होता है, तो आप समझ लेना आपका नाइन्टी परसेंट काम यहाँ पर हो चुका है। अभी बाकी टेन परसेंट का बताता हूँ। अभी आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आठवें नंबर पे जो फ़ॉन्ट डायरेक्टरी करके ऑप्शन है इसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है। तो आपका जो File Manager है तुरंत ओपन हो जाता है एक दूसरे फोल्डर के अंदर। तो सिंपली वहाँ पर आप देखना कि आपका फ़ॉन्ट का फाइल यहाँ पर किधर है। तो मैंने अभी डाउनलोड किया था लेट्स डू इट करके एक फ़ॉन्ट का फाइल, तो वो फाइल मेरे को यहाँ पर दिख रहा है एंड उसके बगल में लिखा है डॉट टी टी एफ। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस फाइल को यहाँ पर ऐसे चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद इस फाइल को यहाँ से डायरेक्टली आपको क्या करना है, कट करना है, कॉपी मत करना, डायरेक्टली यहाँ पर जो है कट करना। कट कर लेना। कट करने के बाद टॉप में जो फ़ोन स्टोरेज का ऑप्शन है आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली आपको आके ऐसे पेस्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना, इस फाइल के ऊपर पेस्ट कर देना, ठीक है। पेस्ट यहाँ पर हो चुका है। अभी एक मज़े की चीज़ आपको, आपको क्या करना है, डायरेक्ट थीम एप्लीकेशन को ओपन करना है। हमने थीम एप्लीकेशन को रैम से हटाया नहीं था वहाँ। तो अभी एक मज़े की चीज़ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखो लेट्स डू इट का जो फॉन्ट है, मैंने यहाँ मैं ना यहाँ पर अभी इसको अप्लाई करूँगा। तो मेरे फ़ोन के ऊपर एक्चुअली में एक वाइट फॉन्ट अप्लाई होना चाहिए। एंड अभी मैं थोड़ा आपको मेरा प्रेजेंट फॉन्ट दिखा दूँ जो टोटल यहाँ पर ब्लैक है। तो अभी एक भाई ज़्यादा अभी एक मैजिक आप यहाँ पर देख लो। अगर मैं इस फ़ॉन्ट को यहाँ पर अप्लाई करूँगा ना तो सिंपली जेड फॉन्ट के अंदर जो फॉन्ट मैंने डाउनलोड किया था वही फॉन्ट अप्लाई होगा। तो मैं दिखाता हूँ आपको एग्जाम्पल। अप्लाई वाले बटन के ऊपर जस्ट मैं अभी यहाँ पर जो है क्लिक करता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ फॉन्ट यहाँ पर सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। एंड बूम, देखो जो फॉन्ट अभी मेरे फ़ोन के ऊपर अप्लाई हुआ है वो फॉन्ट जो है एकदम कलरफुल फॉन्ट है। आपको स्टार्टिंग में पता है मैंने जेड फॉन्ट के अंदर वो कलरफुल वाला फॉन्ट डाउनलोड किया था, तो वही फॉन्ट मेरे फ़ोन के ऊपर लग चुका है। मैं अगर थोड़ा सा डार्क मोड ऑन करूँ तो आई होप आपको थोड़ा बेटर दिखेगा। हाँ, तो यहाँ पर जो है देख सकते हो कलरफुल फॉन्ट है। एंड ये जेड फॉन्ट का फ़ॉन्ट जहाँ जहाँ पे काम आता है वहाँ वहाँ आपको ये फॉन्ट दिख जाएगा। जैसे कि देख सकते हो हर एक जगह पे कलरफुल फॉन्ट अप्लाई हो चुका है। तो जेड फॉन्ट का ये नया ट्रिक है या फिर नया तरीका है भाई फॉन्ट वगैरह अप्लाई करने का। तो लंबा प्रोसेस है, बट मैं बोलूँगा बहुत सिंपल प्रोसेस है। फर्स्ट टाइम करोगे तो थोड़ा लंबा लगेगा, सेकंड टाइम करोगे तो बहुत ईजी लगेगा। तो इसी प्रोसेस से आप फॉन्ट एंड इमोजी दोनों को ही अप्लाई कर सकते हो, बट इमोजी के लिए आई थिंक थोड़ा सा अलग चेक करें तो उस टॉपिक के ऊपर मैं दो दिन बाद एक नया वीडियो दे दूंगा। लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ओवरऑल और कुछ वीडियो के अंदर कहने का नहीं, वीडियो खत्म करते हैं। पसंद तो लाइक शेयर चैनल प्रेस कर सकते हो। मिलता हूँ नेक्स्ट।